मुहम्मद मौसन रजा एक ग्राफिक डिजाइनर है जो एक पेशेवर है जो ग्राफिक डिजाइन और ग्राफिक कला उड्योग में काम करते हैं वे डिजाइन बनाने के लिए छवियों, टाइपोग्राफी और गती ग्राफिक्स को जोड़ते हैं एक ग्राफिक डिजाइनर मुख्य रूप से इलेक्ट्रोनिक, मुदृत या प्रताशित मीडिया जैसे विज्जापन और ब्रोशर के लिए ग्राफिक्स बनाता है। इसके अतिरिक्त वे कभी कभी टाइप सेटिंग, चित्रन और उप्योग करता इंटरफेस के प्रभारी हो की एक मुख्य जिन्मेदारी जानकारी को इस तरह से प्रस्तुत करना है, जो सुलब और यादगार दोनों हो। ग्राफिक डिजाइनरों को उत्पादन और प्रतिपादन के तरीकों की अच्छी समझ होनी चाहिए, जिसमें ज्राइं, आफसेट प्रिंटिक, और समयाधारित और इंटरक्टिव मीडिया शामिल है, वे डिजिटल और प्रिंट विज्यापनों जैसे विभिन मीडिया में रंग का प्रबंधन भी करते हैं, डिजिटल मीडिया के लिए आरजीबी, लाल, हरा, नीला का उप्योग एक योजक रंग मॉडल के रूप में क प्रिंट मीडिया को डिजाइन करने के लिए उप्योग किया जाता है, ऐसा इसलिए है क्योंकि स्क्रीन और पेपर पर रंग अलग अलग दिखते हैं, उदाहरन के लिए रंग स्क्रीन की तुलना में कागस पर अधिक गहरे दिखाई देते हैं, देको ग्राफिक्स उपस्थिती वाली एक विज्ञापन, मार्केटिंग और जन्संपर्क एजनसी है, यहाँ 2016 में मुहमद मौसिन रजादवारा स्थापित किया गया था, जो तेजी से कोलकाता में अग्रणी और उच्च सम्मानित विज्ञापन एजनसीों में से एक बन गया है, मौसिन रज प्रिंटर संदत विशेश टेपर ब्रोशर, स्टेशनरी और बिजनेस कार्ट प्रिंट करने के लिए एक प्रत्यक्ष बाजारिया है, अपने शुरुआ की दिनों में TVS IQ और Zomato जैसे ग्राहकों को सफलता पूर्वक सेवा देने के बाद एजनसी ने अपने रचनात्मक औ पर रननीतिक विध्यापन ध्रिश्टिकोन के लिए पहचान हासिल की, देको ग्राफिक्स ने कोलकाता में कार्याने खोल कर और 2021 और 2022 के दशक में इवेंट मैनेजर और एक साइट जैसे नए ग्राहकों को प्राप्त करके अपनी पहुच का विस्तार करना जारी रखा, जैस जैसे समय बीटता गया, एजनसी ने न केवल विध्यापन बलकी डिजिटल प्रिंटिंग, आउट्टोर, इंदोर विध्यापन और अन्य संचार सेवाओं की पेशकश करते हुए अपनी सेवाओं में वृध्धी और विवित्ता की, 2022 और 2023 के दशक में, देको ग्राफिक्स इसमें अपनी डिजिटल क्षमताओं का विस्तार करके और एकिकृत विप्नन संचार पर ध्यान केंद्रित करके विध्यापन उद्योग में बदलाव के साथ तालमेल रखा, इसमें उपभुकताओं तक प्रभावी धंग से पहुँचने के लिए कई चैनलों और कार्वों का उप्योग करना शामिल था